हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूँ राकेश तलरेजा, आपका अपना एप्टीट्यूड मेंटर। मैं आप बच्चों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रीवियस ईयर के पेपर सारे के सारे सॉल्व करवाने की वीडियो लेक्चर सीरीज़ लेकर निकला हूँ, जिसमें मैं अभी इसके पहले लेबर इंस्पेक्टर का पेपर सॉल्व करवा चुका हूँ और अभी इस वाले वीडियो पर मैं आपको हॉस्टल वार्डन का पेपर सॉल्व करवा रहा हूँ। हॉस्टल वार्डन में एक वीडियो और मैं बना चुका हूँ इंग्लिश वाला, आज मैं दूसरा वीडियो बना रहा हूँ MATHS के लिए। तो इस वाले वीडियो में मैं आपको हॉस्टल वार्डन का प्रीवियस ईयर में मैथमेटिक्स वाला जो सेक्शन है वो पूरा का पूरा विथ ट्रिक्स सॉल्व करके बताऊंगा, जिसमें सिर्फ आंसर नहीं होंगे, एक डिटेल सॉल्यूशन भी होगा, ताकि आपको क्वेश्चन को ट्रीट करने का एक अप्रोच भी पता चल सके। ठीक है, तो इस वाले वीडियो में आपको दो चीज़ें मिलेंगी। पहला ये कि आपको ये पता चल जाएगा कि एग्जाम में किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, दूसरा कि उन क्वेश्चन को आपको कैसे ट्रीट करना चाहिए, कैसे अप्रोच करना चाहिए, ये दोनों चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। फटाक से क्वेश्चन नंबर वन पे चलते हैं। सुनो क्या कहते हैं, ए तथा बी की औसत आयु बीस वर्ष है। ठीक है, तो पहले आप औसत समझ लीजिए, थोड़ा सा डिटेल में बताते हुए चल रहा हूँ। औसत क्या होता है? औसत माने कि एवरेज। ये दरअसल होता है sum of terms, sum of terms upon number of terms, ये होता है। ठीक है, अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर मैंने एवरेज में ये नंबर ऑफ टर्म्स का क्रॉस मल्टीप्लाई करवा दिया, मतलब ये कैसा दिखाई देगा दरअसल देखना, average into number of terms, है ना। अगर मैंने इस एवरेज में नंबर ऑफ टर्म्स का क्रॉस मल्टीप्लाई करवा दिया तो मुझे यहां से सम ऑफ टर्म्स पता चल जाएगा, मुझे यहाँ से सम ऑफ टर्म्स पता चल जाएगा। तो ये एक फंडा है, ये थोड़ा सा फास्ट करने की टेक्निक है जो आपके दिमाग में होनी चाहिए कि अगर हम लोग कभी भी एवरेज में नंबर ऑफ टर्म्स का इंटू करवा देते हैं तो हमें सम ऑफ टर्म्स पता चल जाता है। ठीक है भाई, चलो अब काम करना शुरू करते हैं। मुझे दिखाई दे रहा है कि ए और बी का औसत, तो ए और बी का अगर मुझे सम जानना है तो मैं क्या करूंगा, एवरेज में, एवरेज कितना गिवन है ट्वेंटी, उसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने टर्म है दो, उसे इंटू करवा दूंगा, ऐसा हो जाएगा ये। पता चला? फिर से एक बार कोशिश करता हूं। बोलता है यदि सी ए का स्थान ले लेता है, ए की जगह पर किसको लिख दिया मैंने सी, बी का बी वैसे ही रहा, तो जो एवरेज है वो उन्नीस हो जाएगा। तो एवरेज मुझे पता है उन्नीस, अब इससे अगर आपको सम निकालना है तो नंबर ऑफ टर्म्स का इंटू करवा दोगे तो वो सम बन जाएगा। तो ये हो गया थर्टी एट ऐसा। ठीक है, फिर बोलता है यदि सी बी का स्थान ले लेता है, ए का ए वैसा ही रहेगा, बी की जगह पर सी आ जाएगा, तो एवरेज जो है मेरे हिसाब से, क्वेश्चन के हिसाब से, वो दरअसल ट्वेंटी वन हो जाता है। तो एवरेज में दो टर्म्स हैं, अगर आपने उसका इंटू करवा दिया तो आपको सम ऑफ टर्म्स पता चल जाएगा। ये हो जाएगा मेरे पास फोर्टी टू।
ठीक है, अब आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है आपसे कि ए बी और सी की औसत आयु क्या होगी। मुझे ना ए बी और सी की औसत आयु निकाल कर देना है, तो अपन कैसे निकालेंगे? अपन इन तीनों को ऐड कर देते हैं। ये जो तीन इक्वेशन है ना मेरे पास, एक दो और तीन, इन तीनों को ऐड कर देता हूँ। तो A plus A two A, B plus B two C, C plus C two C, तो ये हो जाएगा twice of A plus B plus C, और जब मैं इसे जोड़ता हूँ तो ये आ जाएगा 120। इसका मतलब कि A plus B plus C की जो वैल्यू होगी बच्चे लोग वो हो जाएगी 60, 120 का आधा हो जाएगा 60। ठीक है, अब उसने क्या पूछा है, ए की वैल्यू पूछी है। अगर मान लिया आपने ए प्लस बी को यहाँ पर पुट कर दिया, भाई आपको A plus B plus C जो है वो 60 पता चल गया। अब इस ए प्लस बी को, दरअसल इस वाली चीज को सीखने की कोशिश करना, इस ए प्लस बी को यहाँ पे लिख दोगे तो सी पता चल जाएगा ना। ए प्लस बी कितना है, 40 है, तो 40 प्लस सी बराबर 60, मतलब सी बराबर आ जाएगा 20, तो सी की वैल्यू आ गई हमारे हिसाब से 20। समझ में? वैसे देखो c plus B है, यहाँ पर लिख दूंगा b plus सी की जगह पर 38, तो उसको मैं 40 से माइनस 60 से माइनस करवा दूंगा, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी मेरे पास 18। ठीक है, वैसे ही a plus सी है, a plus सी को यहाँ पर लिख दूंगा, जैसे a plus सी को a plus सी की जगह पर आप 42 लिखोगे और पहले से ही b लिखा हुआ है बराबर 60, तो आपके पास b की वैल्यू आ जाएगी और a plus सी है ना, हाँ ठीक है, तो आपके पास b की वैल्यू आ जाएगी, सॉरी a की वैल्यू आ जाएगी, वो आ जाएगी 22। ठीक है, मतलब आप थोड़ा सा प्लस माइनस अपने हिसाब से देख लेना, मैंने डायरेक्ट डायरेक्ट लिख दिया बस। मैंने क्या किया, सबसे पहले a plus B को यहाँ पर पुट किया, इस वाले एक्सप्रेशन में a plus B रखा तो c पता चल गया, वो आ गया मेरे पास 20। फिर b plus सी रखा तो a पता चल गया, वो आ गया 22। और फिर a plus सी रखा तो मेरे को b पता चल गया, वो हो गया 18। तो a b c की वैल्यू आ गई 22, 18 और 20, तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा b। देखो जरा इत्मीनान से देखो, ज़्यादा कोई टफ क्वेश्चन नहीं था, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन था, और अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको इस तरीके से इसको ट्रीट भी करना चाहिए। ठीक है, आइडिया एक्सेप्टेड है। चलते हैं फटाक से नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन क्या कहता है। आहा, ज्योमेट्री का क्वेश्चन है। तो आप ना ये भी चीज नोटिस करते चलिए कि कौन-कौन से चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो मैंने ये देखा, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो एवरेज से पूछा गया था। अब जो दूसरा जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है ना बच्चे लोग, ये दरअसल ज्योमेट्री से पूछा जा रहा है। देखो जरा क्वेश्चन में क्या कहता है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है दिए गए चित्र में एक्स का मान ज्ञात करो। ये दिख रहा है मेरे को यहाँ पर एक्स, मेरे को इसका मान इसको निकाल कर बताना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप एक्स का मान कैसे निकाल सकते हो, अलग अलग तरीके हो सकते हैं, सब लोग का अपना अपना दिमाग चलता है। मैं क्या करता हूं, मैं एक परपेंडिकुलर इस तरीके से ड्रॉ कर देता हूं, मैं एक सीधी रेखा इसको इस तरीके से ड्रॉ कर देता हूं। अब क्या हुआ, जैसे ही मैंने ये सीधी रेखा ड्रॉ करी तो ये हो गया कि इसने ना, इस सीधी रेखा ने ना इस कोण को दो बराबर भागों में डिवाइड कर दिया ऐसा। तो ये चौवन का आधा हो जाएगा, मेरा ख्याल है सत्ताईस, और ये भी हो जाएगा सत्ताईस। ठीक है, अब आप ना थोड़ा सा, जिसको मैं ना ब्लू कर रहा हूं आप बच्चों के लिए, इस पर थोड़ा सा फोकस बनाओ। चलो ग्रीन कर देता हूं, बहुत अच्छे से दिखाई देगा। इस पर आप बस फोकस बनाओ, इस वाले सेक्शन पर बस आप फोकस बनाइए इतना।
बस अब इतना फोकस बनाइए। तो जो मैंने अभी ग्रीन किया ना बच्चों के लिए, आपको ना ये एक त्रिभुज दिखाई दे रहा होगा। दिखाई दे रहा है बच्चों को ये एक त्रिभुज है? दिखाई दे रहा है? ये एक त्रिभुज है, एग्री करते हो? अब इस त्रिभुज में एक नियम लगता है। त्रिभुज में क्या नियम लगता है? जो बाह्यतम कोण होता है, ये वो बाह्यतम कोण है, ठीक है? जो बाह्यतम कोण होता है वो दूरस्थ स्थित दूरस्थ स्थित आंतरिक कोणों के योग के बराबर होता है। जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो sum of far interior angle के सम के इक्वल के बराबर होता है, है ना? तो जो एक्सटीरियर एंगल होगा वो फार अवे जो भी इंटीरियर एंगल स्थित होते हैं उन सभी के सम के बराबर होता है। एग्री करते हो? तो ये वाला जो कोण है, ये वाला जो कोण है वो दूरस्थ स्थित आंतरिक कोणों के योग के बराबर होगा। मतलब ये तिरालीस है और ये सत्ताईस है, ऐसा हो जाएगा ये, ठीक है? कंफर्टेबल है। और वैसे ही सेम चीज इसके लिए भी लगेगी, ये भी तो एक त्रिभुज है, आपको मैं पिंक कर देता हूँ इसके लिए अलग दिखाने के लिए, ये भी तो एक त्रिभुज है, ये रहा, है ना? और इसमें ये भी तो ये वाला बाह्यतम कोण है, तो वो दूरस्थ स्थित आंतरिक कोणों के योग के बराबर होगा। सॉरी, तो ये हो जाएगा 27 और ये हो जाएगा 38, ठीक है? तो आप अगर दोनों का जब सम निकालोगे तो ये हो जाएगा तिरालीस, सत्ताईस, सत्ताईस, अड़तीस, सत्ताईस, सत्ताईस हो जाएगा चौवन, और जब इसको आप जोड़ोगे तो आएगा 135, 135 का एकदम सही जवाब है। तो ये जो कंप्लीट कोण होगा, जो कंप्लीट एंगल होगा, उन सभी का सम होगा और वही दरअसल x है, तो वो कुछ और नहीं होगा, वो हो जाएगा 135। इन सभी को मैंने जोड़ दिया कंप्लीट एंगल के लिए, मतलब ये वाला टुकड़ा और ये वाला टुकड़ा। इस टुकड़े में 27 और शायद तिरालीस था, इस टुकड़े में 27 और 38 था, चारों को जोड़ दिया, 135 आ गया, 135 का करेक्ट आंसर हो गया। पता चला किस तरीके से क्वेश्चन को डील करना था? आइडिया मिला सारे बच्चों को? कंफर्टेबल है? ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं अपन लोग। चलिए फटाक से चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ, सुनते हैं कि अगला वाला क्वेश्चन हमसे क्या कहने की कोशिश करता है। ये रहा वो क्वेश्चन आपके सामने। जैसे ही ना, मतलब मान लिया आप जैसे वीडियो देख रहे हो, तो मेरी सलाह ये है आप सारे बच्चों से कि ना जैसे क्वेश्चन सामने आता है तो उस वीडियो को थोड़ा पॉज कर लो और खुद से एक बार बनाने की कोशिश करो। जब वीडियो को पॉज करके खुद से थोड़ा बनाने की कोशिश करोगे तो एक अच्छा आइडिया लगता है कि आपको किस तरह से क्वेश्चन को अप्रोच करना चाहिए। ठीक है, चलो सुनते हैं। देखो क्या कहता है, एक आयत जिसकी लंबाई 35 सेंटीमीटर और चौड़ाई 28 सेंटीमीटर है, मतलब मुझे एक रेक्टेंगल गिवन है जिसकी लेंथ और ब्रेथ दोनों मुझे पता है। ठीक है, चलो आगे सुनते हैं। तथा दिए गए चित्र के अनुसार आयत की दोनों भुजाओं के से अर्धवृत्त काट कर निकाला गया है। ये दो अर्धवृत्त हैं, दोनों तरफ से काट कर इन्होंने अलग कर दिया। बहुत बढ़िया काम किया इन्होंने। रेखांकित भाग का क्षेत्रफल बताना है, ये जो एरिया उन्होंने जो शेड शेडेड किया हुआ है, शेडेड एरिया का आपको एरिया बताना है। ठीक है भाई, बहुत आराम से अपन निकाल सकते हैं, बहुत सामान्य से इसको तरीका है सॉल्व करने का। अगर आपको एरिया जानना है शेडेड पार्ट का, अगर आपको एरिया जानना है शेडेड पार्ट का, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जो भी आयत का पूरा क्षेत्रफल होगा, है ना, उसमें से ये जो दो अर्धवृत्त हैं उनको आप माइनस कर दो। मतलब कि मैं पहले इस वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस करूंगा और इस वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस करूंगा इस पूरे आयत में से, तो जो बचेगा वो मेरा शेडेड एरिया होगा। ठीक है, तो उसके लिए अपन कैसे डील करेंगे, पहले लगाएंगे आयत का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, ये 35 है और ये 28 है, तो ये हो जाएगा 35 गुणा 28।
ठीक है, यहाँ तक कंफर्टेबल है लोग। अब मैं को निकालना है ये अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? अर्धवृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर का आधा, one by two pi r square. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है आप सारे बच्चों को। अब जरा दूसरा वाला पॉइंट सुनना, आर क्या है वो आपको जानना पड़ेगा। टोटल जो है ना, ये जो टोटल जो है ना, ये 28 है। त्रिज्या, ये तो पूरा व्यास हो गया। त्रिज्या क्या होती है? व्यास की आधी होती है। तो 28 का आधा कितना हो जाएगा? 14 हो जाएगा। तो ये दरअसल हाफ ऑफ पाई में 14 का स्क्वायर आ जाएगा। तो इस वाले के लिए, इस वाले के लिए जब मैं लिखूंगा, एक सेकंड थोड़ा जगह बना लेता हूँ। हाँ, तो ये हो जाएगा 35 गुणा 28 माइनस इस वाले सेमी सर्कल के लिए जब मैं लिखूंगा तो लिखूंगा पाई में 14 का स्क्वायर का आधा, और इसके लिए जब मैं लिखूंगा तो फिर से लिखूंगा पाई में 14 का स्क्वायर, 14 का स्क्वायर का आधा। ठीक है, कंफर्टेबल है। तो ये दोनों आधा आधा मिलकर एक हो जाएगा। अल्टीमेटली मेरे पास बचेगा 35 गुणा 28 माइनस पाई में 14 का स्क्वायर। ठीक, तो अब मैं क्या देख रहा हूँ, जो जो कॉमन निकल सकता है सबको कॉमन निकाल लेता हूँ, फिर बाद में कटपिट कर लूंगा। मुझे ये दिखाई दे रहा है कि 14 और 14 दूनी 28 बाहर आ सकता है। थोड़ा सा कैलकुलेशन करके दे रहा हूँ मैं आपको। हो जाएगा 35, 14 दूनी 28 माइनस पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात और एक चौदह बाहर चला गया तो ऐसा कुछ दिखाई देगा। ये सत्ताईस दूनी हो, सात दूनी हो जाएगा चौदह, बाईस दूनी हो जाएगा चौवालीस, सत्तर में से आप चौवालीस को माइनस करोगे और उसमें चौदह का इंटू कर दोगे तो इसको सॉल्व करने से आपको जो मिलता है वो मिलता है थ्री सिक्सटी फोर। ये इसका एकदम करेक्ट जवाब होता है। ठीक है, आइडिया मिला। देखो एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन था और मेरे को ये एकदम भरोसा है आप बच्चों पे कि आप सभी ने ये वाला क्वेश्चन मेरे बताने के पहले ही सॉल्व कर लिया होगा। आप तो इंतजार करोगे सर बस जल्दी से खत्म करो, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन बताओ हमें। तो लो भाई नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। सुनते हैं अगला वाला क्वेश्चन क्या कहता है। अगले क्वेश्चन पे लिखा हुआ है, थोड़ा सा फोकस करना मेरे साथ बच्चे लोग। अगले क्वेश्चन पे लिखा हुआ है ए तथा बी की आय का अनुपात तीन अनुपात दो है और उनके खर्च का अनुपात पांच अनुपात तीन है। तो आपको पहले ना इनके बीच में रिलेशन पता होना चाहिए। आपको क्या पता होना चाहिए कि किसी भी इंसान की जो इनकम होती है ना बच्चे लोग, उसके एक्सपेंडिचर और सेविंग के सम के बराबर होते हैं। मतलब अगर कोई इंसान जो है कुछ भी कमा रहा है तो या तो खर्च करेगा या तो बचत करेगा। मान लिया आपको पता चल जाता है कि वो आदमी जो है आठ हजार रुपये महीना उड़ाता है और चार हजार बचा लेता है, तो पता कर लोगे कि आठ हजार उड़ाया होगा, चार हजार बचाया होगा, तो मतलब बारह हजार कमाता होगा, है ना। तो इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं कि आय बराबर वो होता है खर्च धन बचत। इसका मतलब कि सर आप बचत मतलब बोल सकते हो क्या आय माइनस खर्च? बिल्कुल बोल सकते हैं, क्यों नहीं बोल सकते। बचत बराबर हो जाएगा आय माइनस खर्च। यहां तक ठीक है, कंफर्टेबल है। अब मैं इस वाली चीज का ना, इस वाली चीज का ना प्रयोग करने वाला हूं। बचत बराबर हो जाएगा आय माइनस खर्च। चलो एक बार यहां पर यूज करके दिखाता हूं आपको। बोल रहा है कि आय का अनुपात, ठीक है भाई, ये आई ए रेशियो आई बी मुझे गिवन है तीन अनुपात दो।
और फिर बोलता है कि खर्च का अनुपात, खर्च को मैं एक्सपेंडिचर बोल रहा हूं तो ई से बता रहा हूं, तो ई ए रेशियो ई बी मुझे गिवन है फाइव रेशियो थ्री। अब जरा समझना, ये कंसेप्ट दे रहा हूं आपको, पर्पसली मैं इस मेथड से बता रहा हूं कि आपको ये वाला कंसेप्ट दे सकूं। कंसेप्ट क्या होता है कि कभी भी एग्जाम में, समझना जरा बात को, कभी भी एग्जाम में अगर रेशियो गिवन हो और आपको समझ ना आ रहा हो कैसे डील करें, तो रेशियो को ब्रेक कर देना चाहिए। और जैसे ही आप तोड़ते हो तो एक वेरिएबल डालना चाहिए हमेशा एक्स, तो इसका मतलब ये हो जाएगा थ्री एक्स टू एक्स। अब जरा बात को समझना, इस भी रेशियो को ब्रेक करूंगा तो फिर एक वेरिएबल लूंगा। अब क्योंकि ऑलरेडी मैं एक बार इस क्वेश्चन में एक्स को यूज कर चुका हूं, तो बार बार हर जगह वही वेरिएबल यूज नहीं होता बच्चे लोग। ये कंसेप्ट मुझे आपको देना था। अब मैं दूसरा वेरिएबल डालूंगा जो कि हो जाएगा वाई। ठीक है, कंफर्टेबल है। अब जरा समझो, मुझे दिखाई दे रहा है कि ए की इनकम जो है ये आई ए है, थ्री एक्स है, और ए का जो एक्सपेंडिचर है वो ई ए है, वो फाइव वाई है। तो अगर मैंने इनकम में से खर्च को माइनस कर दिया, आय में से खर्च को माइनस, तो बचत पता चल जाएगी ना। तो इसका मतलब मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ थ्री एक्स जो कि उसकी इनकम है माइनस उसका खर्च, तो बराबर उसकी बचत होगी। और क्वेश्चन में गिवन है कि दो सौ रुपए की दोनों बचत करते हैं, तो यहाँ पर इसके लिए आ जाएगा दो सौ रुपए। ठीक है, और वैसे ही ये आई बी है, मतलब बी की बचत है, तो ये हो जाएगा टू एक्स, और ये जो है बी की खर्च है तो ये हो जाएगा थ्री वाई, और उसका भी बचत जो है दो सौ है। तो देखो मैंने आय में से खर्च को माइनस किया तो बचत बना लिया। अब देखो क्योंकि क्वेश्चन में दिखाई दे रहा है कि दोनों ही दो सौ दो सौ रुपए है, तो इसका मतलब दोनों समीकरण बराबर लिखे जा सकते हैं ना। तो जैसे आप दोनों को बराबर लिखो तो कैसे दिखेगा, three x minus five y बराबर two x minus three y. अब जरा देखना जरा, ये इस तरफ आएगा वो उस तरफ जाएगा, तो x बराबर हो जाएगा आपके पास टू वाई। अब देखो उसने क्या पूछा उसके हिसाब से काम करते हैं। उसने ए की आय पूछी हुई है, ठीक है, ए की आय पूछी हुई है। यहाँ पर जैसे आप पुट करो x बराबर टू वाई, जैसे मैं यहाँ पर लिखूंगा x बराबर टू वाई, तो मुझे दिखाई देगा कि x बराबर टू वाई के हिसाब से तीन दूनी छः वाई माइनस पाँच वाई, मतलब y की वैल्यू आ रही है दो सौ, और अगर y की वैल्यू दो सौ आएगी तो x की वैल्यू उस हिसाब से आ जाएगी चार सौ। अब उसने आपसे क्या पूछा है, उसने पूछा ए की आय, ए की आय कितनी है, थ्री एक्स है, तो उसने आई ए पूछा है, इनकम ऑफ ए, वो थ्री एक्स है, एक्स की वैल्यू आपने अभी भी निकाली, एक्स वैल्यू कितनी निकाली चार सौ, तो तीन गुणा चार सौ हो जाएगा बारह सौ। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है बारह सौ। एक बार रिलैक्स होकर देख लो, कहीं कोई कष्ट हो तो मुझसे पूछ भी लेना। बहुत आराम से सॉल्व किया जाने वाला क्वेश्चन था, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन आपको बिल्कुल एग्जाम में मिलते हैं बच्चे लोग। I guess आप सारे बच्चे लोग इसको लेकर क्लियर होंगे। मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर, चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर। चलिए देखो ये लिखा हुआ है नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, इसको जरा सॉल्व करता हूँ। क्या कहता है क्वेश्चन, एक ट्रेन किसी यात्रा को बिना रुके आठ घंटे में पूरी कर लेती है। अब देखो ये ट्रेन वाले क्वेश्चन भी ना एग्ज़ाम में आते हैं। टाइम स्पीड डिस्टेंस हमारा टॉपिक होता है, समय दूरी और चाल। इस पर भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं बच्चे लोग, फटाक से देखते हैं। एक ट्रेन किसी यात्रा को बिना रुके आठ घंटे में पूरा कर लेती है। यदि ट्रेन की गति आप पाँच किलोमीटर प्रति घंटा से बढ़ा दोगे तो ट्रेन उस यात्रा को छह घंटा चालीस मिनट में पूरा कर लेगी। ट्रेन की प्रारंभिक गति क्या होगी, ये आपसे वो पूछ रहा है। अब एक बार रिलैक्स होकर समझना। मेरे को ना रिलेशन पता होना चाहिए, मेरे को फंडा पता होना चाहिए। रिलेशन क्या होता है? डी बराबर एस टी होता है। डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। आगे बात पकड़ में रिलैक्स होकर समझ पा रहे हैं आप लोग। अब जरा समझो, मान लिया ट्रेन ने डी डिस्टेंस कवर किया होगा, उसकी स्पीड एस रही होगी और उसको समय जो है आठ घंटे का लगा, तो मैं इसे इस तरीके से लिख सकता हूँ। एग्री करते हो अब ट्रेन उसी यात्रा को अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ाकर बढ़ा स्पीड से अगर ट्रेवल करे, उसी यात्रा को मतलब फिर से डिस्टेंस डी हो जाएगा, है ना? और फिर उसकी जो स्पीड है वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा से ज़्यादा हो जा रही है, मतलब अगर पहले स्पीड एस थी तो अब एस प्लस फाइव हो जाएगा। एग्री करते हो इस वाली बात को लेकर? पाँच किलोमीटर प्रति घंटे से मेरे को स्पीड को बढ़ाना था तो एस से मैंने कर दिया एस प्लस फाइव। अब उसने क्या बोला, जैसे उसने स्पीड बढ़ाया तो समय कम हो गया, छः घंटे चालीस मिनट हो गया, उसको पूरी तरह से घंटे में कन्वर्ट कर देता हूँ। छः घंटे और चालीस मिनट को अगर मैं पूरी तरीके से कन्वर्ट करूँगा तो ये हो जाएगा फोर्टी अपॉन सिक्सटी आवर। इसको थोड़ा सा अगर मैं सॉल्व करूँगा आ जाएगा टू थर्ड, ये थ्री इसके पास आएगा अट्ठारह और ये हो जाएगा बीस, तो आ जाएगा बीस बटा तीन। इसका मतलब आठ की जगह पर अब मैं लिख सकता हूँ बीस बटा तीन घंटे। अब आप देख रहे हो कि दो समीकरण बने हैं, दोनों का लेफ्ट हैंड साइड बराबर है, डी और डी दोनों बराबर है, तो इन दोनों का भी इक्वल कर सकते हो। तो जैसे अभी इन दोनों को इक्वल करने हो तो कैसे दिखेगा, eight S is equal to बीस बटा तीन एस प्लस बीस पंचे सौ, है ना, बीस पंचे सौ बटा तीन, इस तरीके से, ठीक है। अब ये तीन तीन को क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा, आठ तीन चौबीस एस माइनस हो जाएगा चौबीस में से बीस एस तो बचेगा चार एस, चार एस बराबर सौ दिखेगा मुझे। तो अगर चार एस बराबर सौ होता है तो इसका मतलब ये है कि एस बराबर पच्चीस होता है। एग्री करते हो? और एस बराबर पच्चीस, इसका मतलब कि इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। मस्त क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन, बनने वाला क्वेश्चन। मतलब मैं ये देख रहा हूँ इस वाले पेपर में कि जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, मस्त आपके सॉल्व करने लायक आ रहे हैं, है ना। और आप देखो कि कौन कौन से टॉपिक को वो टच करता है, ताकि उस टॉपिक पर आप थोड़ा सा ज्यादा फोकस कर सको। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76 सुनते हैं। क्वेश्चन 76 में लिखा हुआ है, दिए गए चित्र में वृत्त सी का क्षेत्रफल नौ पाई है, तो वर्ग पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल क्या होगा? ठीक है भाई, मेरे को वृत्त का क्षेत्रफल का फंडा पता है। वृत्त का क्षेत्रफल का फंडा होता है पाई आर स्क्वायर, जो कि मुझे नौ पाई गिवन है। ठीक है, अब इसकी वजह से क्या होगा, ये पाई से पाई उड़ जाएगा, आर स्क्वायर बराबर नौ आएगा, मतलब आर की वैल्यू हो जाएगी तीन। अब आर क्या है, आर है त्रिज्या, जो कि इतनी होगी। एग्री करते हो आप? ये ठीक है। अब मुझे क्या पता है कि जो व्यास होता है वो त्रिज्या का डबल होता है, मतलब अगर ये तीन है तो इसका डबल होकर ये हो जाएगा छह।
इसे आप एग्री करते हो? तीन है तो फिर ये डबल होकर हो जाएगा छह। इसका मतलब ये हुआ कि जो वृत्त का जो व्यास है ना, वो दरअसल वर्ग की भुजा के बराबर है। मतलब अगर ये तीन और तीन छह है तो ये भी तो छह ही होगा, नहीं होगा क्या? वृत्त की त्रिज्या, सॉरी, वृत्त का व्यास वर्ग की भुजा के बराबर है। वर्ग की भुजा मुझे पता चल गई छह, और क्योंकि वो वर्ग है, मुझे पता है कि वर्ग की सारी भुजाएँ बराबर होती हैं, एक छह तो सारे छह। स्वीकार करते हो इस वाली बात को? अब उसने मुझसे क्या पूछा कि भाई वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? अरे वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा की घात दो, इसका मतलब अगर ये छह है तो उसकी घात दो कितना हो जाएगा? छत्तीस। क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है थर्टी सिक्स। कैसा लगा? था ना मजेदार, मस्त एकदम कंसेप्चुअल क्वेश्चन है बच्चे लोग, और ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, इसका मतलब समझो कि अच्छी चीज है हमारे लिए। कुछ भी उटपटांग चीज नहीं पूछ रहा है, वो पूछ रहा है जो कि कंसेप्ट हो जाने, कंसेप्ट होने से सॉल्व हो सकता है, और इससे बढ़िया क्या चाहिए अपने को। फिर से कोशिश करते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को एक बार देखते हैं कि अगला वाला क्वेश्चन हमसे क्या कहता है, सुनते हैं। ये रहा वो अगला वाला सवाल। चलिए अब थोड़ा ना इस वाले क्वेश्चन को ना इत्मीनान से रिलैक्स होकर समझने की कोशिश करना। ज्योमेट्री पर ही आया हुआ क्वेश्चन है, और ज्योमेट्री में जो अलग-अलग जो शेप्स बनते हैं, अलग-अलग जो आकृतियां बनती हैं, आयत, रोम्बस या फिर जो है पैरेललोग्राम, जिसको हम लोग समलंब चतुर्भुज है ना, और हम लोग उसको समानांतर चतुर्भुज ये सब कहते हैं, सम चतुर्भुज ये सब कहते हैं। तो उन सभी पर ना दरअसल ये आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक बार मैं आप बच्चों के वाला क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, उनकी प्रॉपर्टी आपको समझ में आनी चाहिए। रिलैक्स होकर आप प्रॉपर्टी सीखने की कोशिश कीजिएगा मुझसे, ठीक है। चलो सुनते हैं क्या कहता है। कहता है आयत के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। एकदम सच बात है। आयत के जो विकर्ण है, रेक्टेंगल के जो आ, कहना चाहिए मुझे डायगोनल्स है, वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। मतलब समझा, मतलब एक दूसरे को बराबर बराबर बांटते हैं। एकदम सही बात उसने कह कर दी है मुझे, इसमें कोई गलती नहीं है। फिर कहता है प्रत्येक समलंब चतुर्भुज एक समानांतर चतुर्भुज होता है। देखो यहां पर ना इसने थोड़ी गड़बड़ कर दी है, इसने यहां पर एक समलंब चतुर्भुज वर्ड यूज कर दिया है, गलत यूज किया इसने। इसको ना थोड़ा सा ध्यान देना था कि इसने ट्रांसलेशन पेपर में गलत दे दिया है। यहां पर वर्ड यूज करता है रोम्बस और यहां पर वर्ड यूज करता है समलंब चतुर्भुज, गलत है ये। रोम्बस की जो इंग्लिश है वो दरअसल, सॉरी जो हिंदी है वो सम चतुर्भुज होता है, और समलंब चतुर्भुज का जो इंग्लिश है वो दरअसल ट्रेपेजियम होता है।
पॉइंट आ रहा है आपको समझ में? तो यहाँ पर ना हिंदी और इंग्लिश वाले बच्चे ना अब दरअसल बट गए कि वो रोम्बस को फॉलो करे कि वो समलम चतुर्भुज को फॉलो करे। पेपर में प्रिंटिंग मिस्टेक है। खैर, अगर कभी ऐसा होता है तो ऐसा किया जाता है कि मान लिया जैसे उदाहरण के लिए इंग्लिश में यहाँ पर सही लिखा हुआ है, मतलब इंग्लिश में जो टर्म है रोम्बस वो यहाँ पर सही लिखा हुआ है, तो हम उसको फॉलो करके सॉल्व कर देते हैं। आप कहेंगे तो मैं समलम चतुर्भुज भी एक्सप्लेन कर दूँगा आपको, ठीक है। तो पहले रोम्बस सुन लो। रोम्बस क्या होता है? रोम्बस को हिंदी में हम लोग सम चतुर्भुज कहते हैं, मतलब उसकी ना चारों भुजाएँ जो है ऐसे बराबर होती है इस तरीके से, ऐसा, ठीक है। तो अगर चारों भुजाएँ बराबर है तो फिर रोम्बस कहलाएगा, ऐसा। कंफर्टेबल है अपन लोग। तो बोल रहा है कि every rhombus is a parallelogram, ये एकदम सच बात है। हर एक रोम्बस दरअसल एक समानांतर चतुर्भुज ही है। समानांतर चतुर्भुज क्या होता है? समानांतर चतुर्भुज वो होता है जिसके ना आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती है, लेकिन चारों भुजाएँ ना समानांतर भी होती है। देखो इसमें आमने सामने की भुजाएँ जो है बराबर हैं और चारों भुजाएँ समानांतर भी हैं। इसमें चारों भुजाएँ समानांतर हैं और चारों भुजाएँ बराबर भी हैं। तो मैं ये कह सकता हूं कि हर एक रोम्बस जो है वो पैरेललोग्राम होता है। ये वाली बात भी एकदम सही है इसकी। फिर कहता है quadrilateral whose four sides are equal is a square. वो कह रहा है हर वो चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएँ बराबर होंगी वर्ग कहलाएगा। यहाँ पर भी उसने सेम लाइन लिखी हुई है, वो चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएँ बराबर होंगी वर्ग कहलाएगा। सच बात है ये, इसमें इस वाले सेंटेंस में भी कोई गलती नहीं है, डन बात है ये। कहता है diagonal of rhombus are equal, ये यहाँ पर इसने गड़बड़ कर दी कि जो सम चतुर्भुज है ना वो बोल रहा है उसके जो विकर्ण है वो बराबर होते हैं। नहीं, ये गलत है। सम चतुर्भुज के जो विकर्ण है वो बराबर नहीं होते हैं, आयत के विकर्ण बराबर होते हैं, ये हम कह सकते हैं। ठीक है, कंफर्टेबल है मतलब। अब जरा इस वाली चीज को जरा सा समझना, यहाँ पर जो समलम चतुर्भुज है उसे भी एक्सप्लेन कर देता हूँ, मैंने कहा था आपको बता दूँगा। सम, समलम चतुर्भुज क्या होता है? समलम चतुर्भुज के ना आमने सामने की भुजाएँ जो है पैरेलल होती है और बाकी की दो भुजाएँ पैरेलल नहीं होती, तो इस तरीके का शेप लेता है। ये होता है ट्रेपेजियम, इसे हम लोग बोलते हैं समलम चतुर्भुज। तो क्वेश्चन में टाइपिंग एरर है, इसका आपको बोनस मिलना चाहिए। बाकी अगर आप मेरे से सही जवाब पूछोगे तो एक, दो और तीन, तीनों सेंटेंस करेक्ट है। मैं इसमें ऑप्शन नंबर सी पेपर में मार कर आता, अगर इस पेपर को मैं सॉल्व करता तो मैंने सी टिक दिया होता। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। अगला वाला क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर है अपने पास 78। मस्त क्वेश्चन है ये भी, फटाफट देखते हैं, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, जल्दी जल्दी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 78 कहता है एक आयताकार कागज के टुकड़े को जिसकी माप 22 और 15 सेंटीमीटर है, लंबी भुजा की तरफ से मोड़ा जाता है। अच्छा भाई, बढ़िया किया मोड़ के। कह रहा है तो इस तरह बनने वाले बेलन का अधिकतम आयतन क्या होगा? अब आपको ना वो उस पेपर को ना थोड़ा सा समझना पड़ेगा। मेरे पास यहाँ पर कुछ सैंपल पेपर रखे हुए हैं, ऐसे बहुत सुंदर सुंदर राइटिंग में कुछ लिखा हुआ है, लेकिन अपन क्या करते हैं एक बार ना थोड़ा इससे ना बेलन का स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब जरा देखो, ये है वो आयताकार कागज का टुकड़ा, ये है वो, ठीक है, इसमें मेरे को ना उसकी माप गिवन है 22 और 15, तो ये है दरअसल 22 और ये है दरअसल 15। कंफर्टेबल हो? ये 22 है और ये दरअसल 15 है, ठीक है। अब वो क्या कहता है कि लंबी भुजा की तरफ से उसको मोड़ा जाता है। लंबी भुजा की तरफ से जब मैं मोड़ूँगा ना तो देखना कैसा दिखेगा, ये देखो जरा, ये मैंने उसको लंबी भुजा की तरफ से मोड़ा तो ये ना बच्चे लोग ये एक बेलन बन गया, दिखाई दे रहा है आपको, ये एक बेलन बन गया, देखो, ठीक है, कंफर्टेबल है बोलो, ये एक बेलन बन गया। तब वो क्या कह रहा है मुझसे, तो इस तरफ बनने वाले बेलन, ये मेरे हाथ में वो बेलन है, ठीक है, का अधिकतम आयतन क्या होगा। अब आपको ना इस बेलन से ही दो चीजें समझनी पड़ेगी। पहला कि जैसे मैं इसे ओपन करता हूँ, ठीक है, तो इसने ये जो कवर किया, इसने ये वाली साइड पूरी की पूरी कवर करी, आपने नोटिस किया, जैसे मैंने खोला तो रब से खुला तो उसने ये वाली साइड पूरी की पूरी कवर करी। इसका मतलब यह है कि जो बेलन की जो परिधि होगी, मतलब वो दरअसल वृत्त की परिधि होगी, क्योंकि नीचे की तरफ जो है बेलन का वृत्त बनता है, तो जो परिधि होगी, परिधि होगी वो उसकी सबसे लंबी भुजा के बराबर होगी, क्योंकि वो इस तरीके से खुला था और लंबी भुजा है 22, तो ये हो जाएगा परिधि जो है उसकी 22 के बराबर हो जाएगी। परिधि क्या होती है वृत्त की, वो होती है टू पाई are. वृत्त क्यों ले रहा हूँ सर, क्योंकि जब मैंने बेलन बनाया था, जब मैंने बेलन बनाया था तो वो यहाँ पर वृत्त का वाला शेप लेता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा two pi r is equal to बाईस, सॉरी बाईस, तो ये हो जाएगा two into twenty two by seven into r is equal to twenty two, twenty twenty two cancel हो जाएगा, आर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से साढ़े तीन। मेरे को मतलब वृत्त की त्रिज्या पता चल गई है, ठीक है भाई, यहाँ तक मैं ओके हूँ। अब वो पूछ रहा है कि अधिकतम आयतन क्या होगा, आपको बेलन का आयतन पता होना चाहिए। बेलन का आयतन, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आपको पता होना चाहिए, वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, जिसमें पाई है आपका बाईस बटा सात, आर अभी अभी आपने निकाला साढ़े तीन का स्क्वायर, और आपको एच जानना है। अब रिलैक्स होकर समझो, जब मैंने इस पेपर को आपके लिए मोड़ा तो ये है एच ऊंचाई, तो ये बात मानते हो ये कुछ और नहीं है, ये इसकी इस वाली भुजा के बराबर है, मानते हो आप? ये देख पा रहे हो आप, ये वाली इस वाली भुजा के बराबर है, एग्री करते हो? तो ये वाली भुजा की जो लंबाई है कितनी है, पंद्रह है, तो यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह, ठीक है। जब इसको कैलकुलेट करोगे आप थोड़ा सा तो आपको जवाब मिलेगा फिर five double seven one by two centimetre cube, इसका एकदम सही जवाब है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 78 का जो सही जवाब है वो है बी। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से ये वाली चीज़ क्लियर हुई होगी। सुनते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर है मेरे पास 79, ये रहा वो क्वेश्चन नंबर 79 सुनते हैं। कहता है किसी जार में लाल, सफेद और नीले रंग के रैपर वाली टॉफियां रखी हुई है। बहुत बढ़िया, अलग अलग तरह की टॉफियां रखी हुई है, क्रिसमस आने वाला है, बांटेंगे मिलकर। चलो, रैपर, लाल रैपर की संख्या सफेद रैपर की चार बटे पांच है, तो जो लाल वाला है ना, जो लाल वाला है ना, ये सफेद का फोर बाई फाइव है। इसका मतलब कि R ratio W, R ratio W ये हो जाएगा मेरे पास फोर रेशियो फाइव।
ठीक है, यहाँ तो ओके लोग। फिर कहता है सफेद की संख्या नीले की तीन बटे चार है, सफेद की संख्या नीले की तीन बटे चार है, इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ W ratio blue is equal to three ratio four. बताओ कैसा लगा ये, ठीक लगा? यहाँ तो ओके लोग। अब देखो जरा, जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो ये कैसा बनेगा। मेरे को ना अगर ये दोनों रेशियो पता हो तो मैं इनका जो मिक्सअप है वो निकाल सकता हूँ, R ratio W ratio B में निकाल सकता हूँ। कैसे निकालेंगे अपन लोग जरा देखना। ये रेड वाला आपको अगर जानना है तो क्या होता है, इसके लिए फर्स्ट वाला इंटू हो जाता है, तो ये आर आपको मिल जाता है, चार तिया हो जाएगा बारह। डब्ल्यू वाला आपको जाना है तो इसके लिए ये क्रॉस वाला इंटू हो जाता है, तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह। और आपको बी वाला जाना है तो इसके लिए ये इंटू हो जाता है, ये हो जाएगा पाँच चौके बीस। ये इस तरीके से रेशियो बन जाते हैं। ठीक है, ये मैं आपकी रेगुलर क्लास आपको ये ट्रिक बताता हूँ, मेरा ख्याल आप सारे बच्चों को क्लियर हो गया होगा कि अगर दो रेशियो गिवन हो तो मिलाकर अगर तीन बनाना हो तो इस वाली ट्रिक से अपन लोग इसे सॉल्व कर सकते हैं। क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, यदि कुल 470 रैपर हो, टोटल मेरे पास 470 है, और पूछ रहा है कि नीले रैपर कितने हैं। ठीक है भाई, इसको मैं सॉल्व कर लूंगा। नीले के लिए मेरे पास दिख रहा है ट्वेंटी, तो कैसे लिखता हूं मैं, ट्वेंटी अपॉन बारह प्लस पंद्रह प्लस बीस ऑफ टोटल, टोटल कितना है मेरे पास चार सौ सत्तर, ऐसा हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे मैं इसको फर्दर सॉल्व करूंगा, जैसे इसको फर्दर सॉल्व करूंगा तो जैसे इसको ऐड करेंगे आप तो ये हो जाएगा फोर्टी सेवन, चार सौ सत्तर दस बार भी कटेगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी टू हंड्रेड। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब था वो थर्टी। I hope आप सारे बच्चों को ये वाली चीज़ क्लियर हुई होगी। मस्त क्वेश्चन था, एग्जाम में आया हुआ है, बनाने लायक है, ट्रिक भी हमने देखी इसमें और देखा कि क्या स्मार्ट तरीके से हम लोग इसे अप्रोच भी कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। मेरे को तो मजा आ रहा है पेपर सॉल्व करके, मतलब मेरे को ऐसा लग रहा है कि कसम से अगर इस वाले एग्जाम में मुझे उठा के बैठा देते <laughs> मतलब मैं बैठ तो नहीं पाया था समहाउ कुछ सिचुएशन हो गई, लेकिन अगर बैठा देते तो दिल खुश हो जाता एकदम, गार्डन गार्डन हो जाता। और मैं ये वाली बात मान के चल रहा हूँ कि ये वाला वीडियो लेक्चर अटेंड कर लेने के बाद जब आप अभी, हालांकि पेपर थोड़ा सा पोस्टपोन्ड हो गया है, ठीक है, लेकिन जब भी होता है तो आप जब पेपर में बैठोगे तो ये बात जो मैं आज अपने लिए कह रहा हूँ, पेपर देने के बाद आप ये खुद के लिए कहोगे कि पेपर देने के बाद दिल गार्डन गार्डन हो गया, मजा आ गया क्वेश्चन सॉल्व करके। ऐसे क्वेश्चन आए थे, फोड़ के आ गए सारे के सारे, छोड़ा ही नहीं कुछ भी, जबरदस्त। चलो फिर से कोशिश करते हैं बच्चे लोग, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, पांच लगातार संख्याओं का औसत सोलह है। पांच लगातार संख्याएं बनानी है मुझे, एक बनाऊंगा x, एक बनाऊंगा x plus one, एक बनाऊंगा x plus two, एक बनाऊंगा x plus three और एक बनाऊंगा x plus four. ये हो गई वो पांच संख्याएं, ठीक है। लगातार है इसलिए one two three four add करता गया मैं। बोल रहा है कि इनका औसत सोलह है। मैंने अभी अभी आपको बताया था, जब अगर आपको औसत पता हो, अगर आपको सम जानना हो, औसत पता है, इनका सम अगर आपको जानना है तो आप क्या करो कि औसत में ही, औसत में ही ये है औसत, उसमें नंबर ऑफ टर्म्स का इंटू करवा दो, एक दो तीन चार पांच, तो इसमें पांच का इंटू करवा दो, ऐसा।
ठीक है? तो जैसे अब इसको सॉल्व करोगे तो सोलह पंच हो जाएगा अस्सी और यहाँ पर आ जाएगा मेरे पास फाइव एक्स, चार तीन सात दो नौ और एक दस तो ये हो जाएगा फाइव एक्स प्लस दस, एक्स बराबर आ जाएगा मेरे पास चौदह। ठीक है? अब वो बोल रहा है कि उसमें बड़ी वाली संख्या क्या होगी? अब इतना तो अंदाज़ा लगा लोगे ना कि इनमें बड़ी वाली संख्या एक्स प्लस फोर एक्स के आपने चौदह निकाली है तो चौदह प्लस चार जवाब हो जाएगा अट्ठारह। क्या बोलते हो? मस्त क्वेश्चन था यार। तब मज़ा आ गया बना के अच्छा लग रहा है। गॉड गुड चलिए चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर एटी वन कहता है वह न्यूनतम संख्या जिसको कि 108 में जोड़ देने से पूर्ण वर्ग बन जाए। पूर्ण वर्ग क्या होता है? जिसका आपने स्क्वायर रूट निकाल सकते हो। ऐसी संख्या जिसका स्क्वायर रूट निकाल सकते हो, ठीक है? अब इसमें ना ऐसे तो कई संख्याएँ मैं जोड़ूँगा तो कई स्क्वायर रूट बनवा लूँगा, लेकिन वो यहाँ पर कंडीशन मार के दिया कि न्यूनतम होना चाहिए। तो अगर आपको तो थोड़ा सा ध्यान आ जाए कि 108 में अगर मैं छह जोड़ देता हूँ बच्चे लोग तो मुझे 1024 एक संख्या मिलती है। और 1024 कुछ और नहीं है, वो दरअसल दो का पावर 10 है है ना? आप इसको चाहो तो और अगर सॉल्व करना हो आपको तो आप लिख सकते हो बत्तीस का स्क्वायर है, ठीक है? तो बत्तीस का अंडर रूट निकालो मतलब 1024 का जब अंडर रूट निकालोगे तो आपको बत्तीस मिलेगा। तो 1024 एक पूर्ण वर्ग है, लेकिन कितना जोड़ने पर आ रहा है वो? छह जोड़ने पर आ रहा है, जवाब हो जाएगा छह। मज़ा आ रहा है, बहुत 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 मज़ा आ रहा है, ज़बरदस्त लग रहा है एकदम सर। बस आप कराते रहिए सर, रुकिए मत रुकिए मत सर, आप रुकते तो मज़ा नहीं आता है, बोलते रहिए बस आप। हाँ बच्चे, जान लगा रहा हूँ मैं, सांस फूल गया, बोल रहा हूँ, सुनो क्या कहता है, सुनो मस्ती कर रहा हूँ, सुनो। एक संख्या x दूसरी संख्या y से 25 प्रतिशत अधिक है, समीकरण बनाना पड़ेगा। फिर कहता है y x से कितना प्रतिशत कम है, नहीं बनाऊँगा समीकरण। ये मेरे एकदम रेगुलर क्लास का क्वेश्चन है, जिन बच्चों ने मेरे से परसेंटेज पढ़ा होगा ना, उनको मैंने ट्रिक बताई होगी, वो ट्रिक आप आज आपको बताता हूँ, फट से सुन लो। क्या बोल रहा है कि अगर x y से 25 प्रतिशत अधिक है तो y x से कितना प्रतिशत कम होगा ये बता दो। इसके लिए अपन क्या करते हैं, जो भी परसेंटेज गिवन होता है, जैसे मेरे को 25 परसेंटेज गिवन है, इस 25 परसेंटेज का ना मैं फ्रैक्शन वाला फॉर्म निकालता हूँ। 25 परसेंटेज अगर वो फ्रैक्शन फॉर्म निकालना है तो वो आएगा वन बाई फोर। कैसे आता है, जब वो परसेंटेज टूटता है ना तो बटे में सौ हो जाता है, परसेंटेज टूटता है तो बटे में दरअसल सौ हो जाता है, तो ये दरअसल हो जाएगा एक बटा चार। ठीक है, अब उसने क्या बोला कि पच्चीस प्रतिशत अधिक है तो वाई एक्स से कितना प्रतिशत कम होगा, उसने मेरे से कम पूछा है। अब जरा बात को समझना, जब भी आपसे कम पूछेगा ना तो एक बटे चार का मैं नीचे उतरूँगा, कम पूछ रहा है इसलिए नीचे जा रहा हूँ, ज्यादा पूछा होता तो ऊपर जाता, उसने मेरे से कम पूछा इसलिए नीचे आ रहा हूँ, एक बटे चार का नीचे आऊँगा तो हो जाएगा एक बटे पांच, और एक बटे पांच का जो परसेंटेज फॉर्म होता है वो होता है ट्वेंटी परसेंटेज। इसका मतलब इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ट्वेंटी परसेंटेज, आंसर हो जाएगा इसका बी। मैंने ट्रिक में बता दिया, इसका बेसिक मैंने डिस्कस नहीं किया, डायरेक्ट ट्रिक बता दी, वो रिलैक्स होकर देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है एक समकोण त्रिभुज के आधार और विकर्ण का अनुपात चार अनुपात पांच है। एक समकोण त्रिभुज देखो तो तुम कैसा दिखता है, त्रिभुज तुमने देखा ही नहीं। ये है आधार और ये है विकर्ण, ठीक है। ये अगर मान लिया चार एक्स है, ये पांच एक्स है, तो ये दरअसल थ्री एक्स हो जाएगा। इतना हम लोग अंदाजा लगा सकते हैं। कैसे अंदाजा लगा लेते हो सर आप? मैं अंदाजा लगाता हूँ मुझे लोग पाइथागोरस थ्योरम से। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है, लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग बराबर कर्ण का वर्ग। परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर, ठीक है। तो ये इस तरीके से थ्री एक्स निकल गया। मेरा ख्याल है ये सारे बच्चों को स्वीकार होगा कि ये तीन कैसे आ रहा है, इतना आपको समझ में आना चाहिए। कहता है उसका परिमाप जो है अड़तालीस है। परिमाप क्या होता है भाई? परिमाप होता है तीनों भुजाओं का योग, मतलब तीन एक्स प्लस चार एक्स प्लस पांच एक्स। जब मैंने बराबर किया तो आगे अड़तालीस, ठीक है। तो जब मैं इसको ऐड करता हूँ तो पाँच चार नौ और तीन बारह, एक्स इसको काटूंगा तो बारह बटा अड़तालीस, ये अड़तालीस बटा बारह चार बारी में कैंसिल हो जाएगा, एक्स वैल्यू होगी चार। तो बोल रहा है त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? त्रिभुज का क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, उसे लगाऊंगा मैं एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, इस तरीके से। तो इससे कैंसिल हो जाएगा, तीन दुनिया आ जाएगा छः और एक्स की वैल्यू आपने निकाली चार, तो हो जाएगा चार का स्क्वायर सोलह, सोलह छक्के छियानवे, ठीक है। यहाँ तक कंफर्टेबल है। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी। जिनका भी ये पेपर है, मतलब मेरे को रैंडम पेपर मिला है, मैं तो बस सॉल्व करने बैठ गया हूँ, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि उस बच्चे ने बहुत सारे सही जवाब दिए, मैच कर रहा है मेरा जवाब उसका जवाब एकदम। चलिए चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। ये बन ना गया हो कहीं हॉस्टल में वार्डन, कहीं ना कहीं बैठा होगा बच्चों को चमकाता हुआ कि लेट किसे क्यों आते हो हॉस्टल में, ऐसे चमका रहा होगा बैठ के किसी को, पानी ज़्यादा मत खर्चा किया करो, समय पर नाश्ता कर लिया करो, तुम्हारे लिए सारा दिन कैंटीन खुली नहीं रखेंगे, ऐसे डांटते हैं बच्चे लोग हॉस्टल लोग, हॉस्टल में जो वार्डन होते हैं। और तुम गलती से अपने कोई बाहर से दोस्त वोस्त को ले आओगे, तुरंत पहुंच जाएगा कमरे में पूछने के लिए, क्या कर रहा है तुम्हारा दोस्त यहाँ पे, क्या कर रहे हो दोनों, हैं, क्या देख रहे हो लैपटॉप में, ऐसा ऐसा सवाल पूछता है। तो कोई बच्चे बताओ जवाब है देने का कि लैपटॉप में हम क्या देख रहे हैं, हमारा मन जो मन आएगा वो देखेंगे। चलो बच्चे लोग, दो दोस्त बैठे हैं, कुछ भी देख सकते हैं भाई। एक घासलेट टीन का तीन बटे पांचवा भाग भरा हुआ है, कह रहा है कि एक टीन है जिसका तीन बटे पांच भाग जो है ना भरा हुआ है, ठीक है भाई। यदि इसमें से छह बोतल तेल निकाल लिया जाता है, ठीक है भाई, तो ये जो घासलेट है ये तीन बटा पांच भाग टीन है, ऐसे लिख दूं चलेगा। अब बोलता है इसमें से आपने छह बोतल निकाला और तीन बोतल डाला, निकाला था इसलिए माइनस, डाला इसलिए प्लस, तो जो टीन है वो आधा भर जाता है, तो जो घासलेट है वो टीन की आधी हो जाती है, ऐसा दिखेगा, ठीक है। तो ये जो नया वाला जो घासलेट है वो टीन की आधी हो गई, ठीक है भाई। तो टीन की क्षमता आपको बताना है, कुछ नहीं करना है, इसका मान ये जो तीन बटे पाँच टी है वो यहाँ पे पुट कर दो, तीन बटे पाँच टी माइनस छः प्लस तीन आ जाएगा माइनस तीन, बराबर हो जाएगा तीन बटा दो। देखो क्या बोलते हैं, तो थोड़ा सा इधर उधर करूंगा तो तीन बटा पाँच टी माइनस तीन बटा दो बराबर हो जाएगा तीन, एग्री करते हो आप, ठीक है। तो ये हो जाएगा पाँच दूनी दस, ये तीन दूनी छः, माइनस पाँच यहाँ पर आ जाएगा टी बराबर हो जाएगा तीन, तो इसका मतलब टी बराबर आ जाएगा तीस। तीस मेरे इस क्वेश्चन का सही जवाब है, डी एकदम सही जवाब है। बच्चे ने मारा एकदम यार, ये पक्का बना है हॉस्टल वार्डन, पता लगाना पड़ेगा कहाँ बैठा है ये आदमी, मतलब जिसका ये पेपर है उसकी बात कर रहा हूँ मैं। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, यदि कॉफी के दाम में 10% का इजाफा हो जाए, कॉफी में 10% की वृद्धि हो गई, ठीक है भाई, तो किसी गृहिणी को कितने प्रतिशत अपने खर्च में कमी करनी चाहिए जिससे कि उसको अतिरिक्त खर्च ना उठाना पड़े, ठीक है भाई। अब ये वाला भी क्वेश्चन ना अभी अभी जो करवाया था ना, एक्स वाई से 25% अधिक है तो वाई एक्स से कितना प्रतिशत कम होगा, उसी ट्रिक से क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। इसको हम लोग जब मैं रेगुलर क्लास पढ़ाता हूँ तो मैं चेंज ऑफ बेस का दरअसल नाम देता हूँ। तो एक बार इसको आपको फटाक से ट्रिक से करके बताता हूँ, एकदम डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, जैसा क्वेश्चन है उसी तरह से सॉल्व करके आगे निकल जाते हैं। क्वेश्चन मेरे को गिवन है कि 10% बढ़ गया, तो क्वेश्चन मेरे को 10% गिवन है। 10% का रेशियो वाला फॉर्म, फ्रैक्शन फॉर्म क्या होता है, वन बाई टेन होता है। अब क्योंकि उसने पूछा है कि कितने प्रतिशत खर्च कम करना पड़ेगा, क्योंकि कम करने बोल रहा ना इसलिए नीचे जा रहा हूं, तो एक बटे दस का अगला नंबर आएगा एक बटे ग्यारह, ज्यादा हो जाएगा बोलता तो ऊपर जाता, तो एक बटे दस का पिछला नंबर होता है एक सौ नौ, समझ गए। तो एक बटे ग्यारह की जो वैल्यू होती है ना वो मेरे को याद होना चाहिए, nine point nine nine percentage होती है, nine point zero nine percentage होती है ये, है ना। तो nine point zero nine percentage को जब मैं लिखूंगा तो हो जाएगा nine one by eleven, nine one by eleven मतलब कि इसका आंसर है ए। तो क्वेश्चन नंबर 85 का सही जवाब है ए। ठीक लगा यहाँ तक बच्चों को, कंफर्टेबल है, मस्त पेपर है यार, मतलब एकदम मक्खन पेपर आया, बना बना के मजा आ रहा है, एकदम खुश हो जा रहा हूँ पेपर, पेपर सॉल्व कर करके। दो चार पेपर और लाने पड़ेंगे, मजा आ रहा है, मस्त लग रहा है बच्चों के साथ पढ़ाई करने में। सुनते हैं क्वेश्चन नंबर 86, किसी लड़की के, नहीं लकड़, लड़की नहीं है वो लकड़ी है, मुझे माफ कीजिएगा, किसी लकड़ी के बंद डिब्बे में बाहरी माप 45, 32 और 28 है। यदि डिब्बा 1 सेंटीमीटर चौड़ी, चौड़ी लकड़ी, फिर से लकड़ी ही बोल रहा हूं मैं, ध्यान रखना, लकड़ी से बना हो तो उस लकड़ी के डिब्बे की क्षमता क्या होगी? लकड़ी का डिब्बा कैसा दिखता होगा सर? अच्छा, जहां तक मुझे अंदाजा है कुछ वो ऐसा लगता होगा, बाकी बताओ तुम क्या बोलते हो, ऐसा, ठीक है, जहां तक मुझे अंदाजा है वो कुछ ऐसा लगता होगा, ठीक है, यहाँ तक कंफर्टेबल है। अब मुझे क्या क्या गिवन है उसे देख लेते हैं। मुझे उसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई गिवन है, ये 45 है, ये 32 है और ये 28 है। थोड़ा आगे पीछे हो गया होगा, ध्यान मत देना उसको, शेप को समझने की कोशिश करो, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है दरअसल समझो, आपको उसकी क्षमता बतानी है। क्षमता मतलब कुछ और नहीं होगा, उसका आपको आयतन बताना होगा। आयतन वो भी कैसा, आंतरिक, मतलब अंदर अंदर वो कितनी जगह घेर सकता है, अंदर अंदर उसमें कितना माल आ सकता है वो आपको बताना है। अंदर अंदर जितना माल आएगा वही उसकी क्षमता होगी। एग्री करते हैं आप? अब थोड़ा सा रिलैक्स होकर देखो, उसमें मुझे गिवन किया कि 1 सेंटीमीटर लकड़ी चौड़-, चौड़ी लकड़ी से बना हुआ है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि ये जो लाल रंग की जो लकड़ी है ना, ये थोड़ा सा ना चौड़ी है इस तरीके से, ऐसा ऐसा चौड़ी है वो 1 सेंटीमीटर।
ऐसा, समझ गए? तो ये हो गया वन। और ये भी लकड़ी तो एक सेंटीमीटर चौड़ी होगी ना, ऐसा, समझ रहे हो? ऐसा ऐसा, है ना? तो ये भी हो गया वन। अब थोड़ा रिलैक्स होकर देखो, टोटल पैंतालीस था, समझना यहीं पे तुम्हारे समझने के लिए, टोटल जो है, टोटल जो है पैंतालीस था, ठीक है। अब उसमें से एक और एक कट गया, तो ये बीच वाला जो हिस्सा है, ये जो बीच वाला जो हिस्सा है, एक और एक कट गया, पैंतालीस में कितना बचेगा, तिरालीस बचेगा ना, ये मानते हो तुम? तो जो बीच वाला जो हिस्सा है ना बच्चे लोग, ये दरअसल फोर्टी थ्री है। ये तुम्हें समझने की जरूरत है कि दो क्यों माइनस हो गया, एक दरअसल उस तरफ से हुआ, एक दरअसल इस तरफ से हुआ है, तो एक और एक दो तरफ से माइनस करूंगा तो वो कुछ और नहीं हो जाएगा, वो दरअसल पैंतालीस में से दो कम हो जाएगा, वो हो जाएगा तिरालीस। यहीं पर आपको सिर्फ कैच है इस वाले क्वेश्चन में। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आपको ये समझना पड़ेगा कि दो क्यों कम हो रहा है। भले लकड़ी एक सेंटीमीटर चौड़ी है, लेकिन एक एक दोनों तरफ से हटेगा ना, इधर से भी एक हटेगा, इधर से भी एक हटेगा, तो दरअसल दो माइनस हो जाएगा। तो जैसे पैंतालीस में दो माइनस हुआ, तिरालीस आया, वैसे ही बत्तीस में दो माइनस होगा, तीस आएगा, और ऐसे अट्ठाईस में दो माइनस होगा, छब्बीस आएगा, मानते हो? और मेरे को उसका आयतन निकालना है, तो दरअसल ये कुछ और नहीं है, ये दरअसल एक क्यूबॉइड है। क्यूबॉइड मतलब कि इसको हम लोग घनाभ बोलते हैं हिंदी में, और घनाभ का आयतन, क्यूबॉइड का जो वॉल्यूम होता है वो होता है length into breadth into height, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो मैं ये लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई करूंगा तो मुझे उसके आंतरिक सतह का आयतन मिल जाएगा। आंतरिक सतह का आयतन कुछ और नहीं होगा, वो उसकी क्षमता के बराबर होगा, मतलब उसमें उतना माल आप भर सकोगे। इसको जब आप इंटू करवाओगे तो आपको जो सही जवाब मिलेगा वो मिलेगा ए। ए इस क्वेश्चन का सही जवाब है। जिनका भी पेपर है मस्त बनाया बच्चे ने, मजा आ गया, गुड शाबाश। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 87 मेरे सामने लिखा हुआ है बच्चे लोग। क्वेश्चन नंबर 87 क्या कहता है? कहता है आठ पुरुष, नहीं सॉरी सात पुरुष, तो सेवन मैन कर दिया मैंने। फिर क्या कहता है सर? हाँ भाई आगे बता रहा हूं मैं। आठ महिलाएं और दस बच्चे, बच्चों को मैं चिल्ड्रन बोलता हूं। इनमें से कोई भी आ जाए, इनमें से कोई भी आ जाए, काम जो है चौबीस दिन में पूरा हो जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, क्योंकि इनमें से कोई भी आ रहा है, काम तो चौबीस दिन में पूरा हो रहा है, मतलब इन तीनों की क्षमताएं आपस में बराबर होगी, ये समझने की बात है, ठीक है। फिर क्या कहता है, प्रत्येक दिन नौ घंटे काम करके चार महिलाओं और पांच बच्चों के साथ कितने पुरुष प्रत्येक दिन सात घंटे काम करते हुए अट्ठारह दिनों में पूर्ण कर लेंगे। बहुत आराम से मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूँ, रिलैक्स होकर बस तुम समझते जाना। देखना, देखो हमको एक फंडा पता है, फंडा होता है D M T upon W is equal to constant. ये वाला फंडा मैं अपनी रेगुलर क्लास में बताता हूँ, जिन बच्चों ने रेगुलर क्लास ना अटेंड की हो, जो डायरेक्ट इस पेपर का सॉल्यूशन देख रहे हो, मैं इसे एक्सप्लेन कर देता हूँ आपके लिए, आप एक बार सुन लो।
डी का मतलब है डेज, एम का मतलब है मेन, टी का मतलब है टाइम और डब्ल्यू का मतलब है वर्क। अब ना यहाँ पर जितने भी तरह के वेरिएबल किसी भी सवाल में प्रयोग हो सकते हैं ना, सारे के सारे लिख दिए गए हैं, लेकिन आपको जो प्रयोग है ना वो क्वेश्चन में डेटा के हिसाब से करना है। क्वेश्चन में जिस तरह की बात बोलेगा उस तरह का आप यहाँ से नंबर उठाओ, इस तरह का वेरिएबल उठाओ और उसको आप यूज कर लो। जैसे मैं देख रहा हूँ कि क्वेश्चन में यहाँ पर उसने घंटे का प्रयोग किया हुआ है और दिन का प्रयोग किया हुआ है और साथ में मेन का प्रयोग किया हुआ है। मैं फीमेल का भी प्रयोग है, लेकिन वो मतलब ह्यूमन के सेंस में, चाहे आप मेन लो, वुमन लो या चाइल्ड लो, सब ह्यूमन के सेंस में। तो ये एम समझो स्टैंड्स फॉर मेन, मतलब कि ह्यूमन के सेंस में ले रहा है वो, ठीक है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं इसमें क्योंकि दिन, घंटे और ह्यूमन तीनों दिख रहा है तो डी एम टी लेने वाला हूँ। तो कैसे लिखूंगा जरा देखना, D one M one T one is equal to D two M two D two M two T two, ठीक है। यहाँ तक कंफर्टेबल है आप लोग। अब थोड़ा रिलैक्स होकर समझने की कोशिश करना। हम लोग क्या करेंगे इसमें, हम लोग इसमें ना जो जो डेटा गिवन होगा पहले उसको पुट कर लेंगे। मुझे गिवन है कि सात पुरुष आते हैं तो मैंने यहाँ पर सेवन मैन लिख दिया। मेरे को गिवन है कि वो चौबीस दिन काम करते हैं तो मैंने यहाँ पर दिन के जगह चौबीस लिख दिया। और मेरे को गिवन है कि नौ घंटा काम करते हैं तो टी वन के मैंने नौ लिख दिया, ठीक है। फिर उसके बाद वो क्या कहता है कि चार महिलाओं और बच्चों के साथ में कितने पुरुष आएंगे, तो एम टू की जगह पर मान लिया कि एक्स पुरुष आएंगे लेकिन साथ में चार महिलाएं हैं तो फोर डब्ल्यू भी लिख रहा हूं और पांच बच्चे भी हैं इसलिए फाइव चिल्ड्रन भी लिख रहा हूं मैं, ठीक है। यहां तक कंफर्टेबल है अपन लोग। और प्रतिदिन छह घंटा काम करना है इनको, तो टाइम की जगह पर मैंने छह लिख दिया और 18 दिनों में काम होना चाहिए इसलिए डे की जगह मैंने 18 लिख दिया। आप इस वाले समीकरण को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए, इस समीकरण को समझ जाएंगे तो समझिए कि अपना काम बन जाएगा, ठीक है। एक्स के वैल्यू निकालना है मेरे को, यहाँ पर एक्स वैल्यू निकालूंगा, इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए मेरे को ये वाला रिलेशन भी गिवन है जिसको मैं अभी यूटिलाइज करने वाला हूँ। समझो जरा, यहाँ पे गिवन है चार वुमन, जब दिख रहा है मेरे को कि आठ वुमन सात मैन के बराबर है तो इसका मतलब यह है कि जो चार वुमन है वो साढ़े तीन मैन के बराबर होती होगी। वैसे ही पांच चाइल्ड, मेरे को दिख रहा है कि जो दस चाइल्ड है वो सात मैन के बराबर है, इसका मतलब यह है कि जो पांच चाइल्ड है वो भी साढ़े तीन मैन के बराबर होता होगा, ठीक है। तो मैं यहां पर पुट कर सकता हूं। आप कैसे लिखेंगे सर, जरा देखो, ये हो जाएगा सत्ताईस गुणा सेवन मैन गुणा नौ बराबर अट्ठारह, एक्स मैन का मैन ही रहेगा, ठीक है। और फोर वुमन है, फोर वुमन की जगह पर मैंने साढ़े तीन मैन लिख दिया तो यहाँ पर आ जाएगा मेरे पास साढ़े तीन मैन। और फाइव चिल्ड्रन है, फाइव चिल्ड्रन जब मैंने फिर से साढ़े तीन मैन लिख दिया तो यहाँ पर आ जाएगा मेरे पास साढ़े तीन मैन, यह आ जाएगा मेरे पास साढ़े तीन मैन, और वहां पर छः का छः रहने दिया मैं, ठीक है। अब थोड़ा रिलैक्स होकर देखो, ये साढ़े तीन और ये साढ़े तीन दरअसल हो जाएगा सात, ठीक है। तो ये एक्स प्लस सात हो जाएगा ऐसा, और जो मैन मैन है सब में कॉमन है तो ऐसे बाहर आ जाएगा मैन, है ना, और ये हो जाएगा छः, और यहाँ पर वैसे ही रहने देता हूँ सत्ताईस। ये सिर्फ आपके समझने के लिए ये लाइन को बार बार लिख रहा हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना आए, ठीक है। तो अब क्या होगा बच्चे लोग, अब ना दरअसल ये मैन से मैन ना कैंसिल हो जाएगा, ये जो एम है ना, इस वाले एम से कट जाएगा, ऐसा। ठीक है, ये एम इस एम से कट गया। अब मैं क्या देख रहा हूँ, सत्ताईस, सात और नौ लिखा हुआ है, अट्ठारह एक्स प्लस सेवन और छः लिखा हुआ है, इसको सिर्फ़ कैलकुलेट करना है मेरे को। सत्ताईस, सात, नौ, अट्ठारह, एक्स प्लस सेवन और छः बहुत आराम से कटपिट हो जाएगी, कोई बड़ा चीज़ नहीं है। ये हो जाएगा नौ दूनी अट्ठारह और छः अगर मैं काटना चाहूँ तो ये कटेगा दरअसल छः तीन दूनी छः और ये यहाँ पर मेरे से कैंसिल हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, ठीक है? और कुछ है इसमें कटने के लिए, ठीक? तो जैसे ही आप इसको थोड़ा सा और कटिंग शटिंग करते हो तो आपको यहाँ से मिलेगा दो दूनी चार तो ये जाएगा चार एक्स प्लस सात चौक अट्ठाईस और यहाँ से मिल जाएगा मेरे पास नौ सत्ते तिरसठ, है ना? ठीक है? तो जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा और माइनस कर दूँगा तो यहाँ से आ जाएगा तेरह में से आठ जाएगा मेरे पास दैट वुड बी इसको आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, सात पुरुष आएगा that would be a right answer ठीक है? कंफर्टेबल है? इसको सिर्फ़ कैलकुलेट करना और कुछ नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। थोड़ा सा मैं समय बचाने के लिए हल्का सा कैलकुलेशन स्किप किया, उसको आप माइंड ना करना। कंसेप्ट मैंने बता दिया, कंसेप्ट से आपका काम बन जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 88 सुनते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर 88 सुनते हैं। 88 क्या कहता है वो? 88 पर लिखा हुआ है, एक दुकानदार एक किताब के छपे हुए दाम पर 10 प्रतिशत की छूट देता है। तो आपको ना ये वाला चीज पता होना चाहिए कि फंडा क्या होता है। फंडा दरअसल ये होता है, एसपी, एसपी मतलब होता है selling price is equal to MP, MP मतलब मार्क प्राइस, मतलब छपा हुआ दाम, one minus D upon hundred, D मतलब कि डिस्काउंट, मतलब जो कि टेन परसेंट है। ठीक है, तो जब मैं इसको थोड़ा सा सॉल्व करूँ कैसे, देखिए S P is equal to M P one minus दस बटा सौ, ये इस तरीके से होगा। ठीक है, फिर वो कहता है दस प्रतिशत की छूट देने के बाद भी बारह प्रतिशत का वो लाभ कमाता है। तो फंडा क्या होता है, S P is equal to C P one plus P upon hundred. ठीक है, तो ये हो जाएगा S P is equal to C P one plus P की वैल्यू कितनी है मेरे पास, बारह बटा सौ, ये ऐसा दिखाई देगा आपको। ठीक है, कंफर्टेबल है। तो अब जरा समझो, ये जो एस पी है, ये जो एस पी है वो दोनों बराबर हो सकते हैं क्योंकि दोनों का लेफ्ट हैंड साइड सेम है। तो ये हो जाएगा एम पी और one minus ten by hundred को सॉल्व करूँगा तो आ जाएगा नाइन बाई टेन, ये यहाँ से लिखा मैंने इसे। ठीक है, और अब इस वाली चीज़ को लिखने वाला हूँ मैं, तो ये हो जाएगा सी पी, ये हो जाएगा एक सौ बारह बटा सौ, ये ऐसा दिखाई देगा। ठीक है, अब मुझे क्या निकालना है, मुझे कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस का रेशियो निकालना है, मतलब मुझे क्रय मूल्य और छपे हुए मूल्य का अनुपात निकालना है। निकल जाएगा बहुत आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इसको जब सॉल्व करो तो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा C P upon M P Is equal to ये उधर जाएगा, आएगा नब्बे और ये आ जाएगा एक सौ बारह। थोड़ा सा कैंसिल आउट करोगे तो आएगा पैंतालीस बटा छप्पन, मतलब आंसर आएगा ए। बच्चे का पहली बार गलत हुआ है, ए आंसर इसका सही था बच्चे, पैंतालीस रेशियो छप्पन। कहीं किसी हॉस्टल में बैठा होगा, ढूंढ के निकालेंगे, उसको बताएँगे कि इसका आंसर ए था, तुमने लगाया था बी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पर। चलिए चलो आखिरी के दो क्वेश्चन है, फटफट देख लेते हैं। कहता है किसी बेलन की त्रिज्या यदि दो गुनी कर दी जाए तो उसकी ऊंचाई में क्या परिवर्तन होगा यदि आयतन अपरिवर्तित रहे। तो आपको तो पहले फंडा पता होना चाहिए, बिना फंडा पता हुए कैसे काम कर लोगे भाई। आयतन होता है वी, अपरिवर्तित रहे इसलिए दोनों तरफ मैंने लगा दिया वी वी, है ना, यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ जगह अच्छी है, दोनों तरफ मैंने लगा दिया वी वी, ठीक है। तो ये हो जाएगा पाई आर वन का square H one pi R two का square H two. R one है पहले वाली त्रिज्या, are to है बाद वाली त्रिज्या, एच वन है पहले वाली ऊंचाई, एच टू है बाद वाली ऊंचाई, ठीक है। तो वो कहता है कि जो त्रिज्या है ना दो गुनी हो जाए तो पाई का तो पाई कट जाएगा, उड़ाई देता हूँ लगे हाथ, ये पाई का पाई उड़ जाएगा। कहता है कि त्रिज्या जो है दो गुनी हो जाए, मतलब अगर आर वन, मतलब पहले अगर आर थी, पहले अगर आर थी तो बाद में अगर टू are हो जाए, समझे। तो मैंने आर वन के पे आर लिया है और are to के मैंने टू are ले लिया है, ठीक है, ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे मैं इसको आगे सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा R square dot H one is equal हो जाएगा four R square dot H two. तो ये आर स्क्वायर और आर स्क्वायर भी कट जाएगा, तो इसका मतलब एच टू बराबर हो जाएगा H one upon four. Agree करते हो आप ये, ठीक है। तो एच वन अपॉन फोर कुछ और नहीं है, वो दरअसल है twenty five percentage of H one, वो दरअसल ये है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। कंफर्टेबल है अपन लोग, आइडिया एक्सेप्टेड है सारे बच्चों को। तो 89 पर जो जवाब होगा वो होगा ए, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 90 सुनते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 ना बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए इंटेलिजेंस तो चाहिए भाई, बिना इंटेलिजेंस के ये वाला क्वेश्चन तो सॉल्व नहीं हो सकता, ठीक है। मैं इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, हल्का सा मेरा एफर्ट लगेगा, रिलैक्स होकर देखना और सीखने की कोशिश करना। सुन लो, किसी त्रिभुज, उस त्रिभुज का सबसे बड़ा कोण क्या होगा जिसकी भुजाएं सात सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर है। सात, पांच और तीन किसी त्रिभुज की भुजाएं पता है, चलो मान लिया ऐसा कोई त्रिभुज है, सात, पांच और तीन इसकी भुजाएं आपको पता है, ठीक है। अब ये ए है मान लिया, ये बी है मान लिया, सी है, तो ये कोण ए हो जाएगा, ये कोण बी हो जाएगा, ये कोण सी हो जाएगा, ऐसा कुछ सीन मान लो, अपने हिसाब से मैं ऐसे सोच लिया, ठीक है। तो अब बोल रहा है आपसे कि ना उसमें सबसे बड़ा कोण क्या होगा, ए बी सी तीन कोण है, उसमें सबसे बड़ा कोण क्या होगा, उसका मान आपसे उधर से पूछ रहा है, ठीक है भाई। मैं निकाल के दे सकता हूँ बहुत आराम से। मैं इसको स्मॉल ए मान लेता हूँ, इसको स्मॉल बी मान लेता हूँ, स्मॉल सी मान लेता हूँ। Small A small B small C क्या है, ये तीनों भुजाओं का मान है, ठीक है। अब अगर मुझे ना कोण की वैल्यू निकालनी है, जैसे मान लिया मुझे ना कॉस ए निकालना है, ठीक है, तो थोड़ा सा फोटो में आपको जमा के लिख के दे देता हूँ, आपको कष्ट होगा समझने में।
फ़ोटो थोड़ी फिर से बना देता हूँ, नेमिंग अच्छे से कर देता हूँ। ए है तो सात ये रहेगा, बी है तो पाँच ये रहेगा, सी है तो अच्छा इसको इस तरफ़ करके लिख देता हूँ, और भी कष्ट ना होता कि बी है तो पाँच ये रहेगा और सी है तो तीन ये रहेगा, ये ए है है ना, ये बी है और ये सी है, ऐसा, ठीक है। तो अब जगह अगर आपको कोण ए निकालना है, मतलब कॉस ए का फंडा होता है, अगर आपको याद आ जाए, वो होता है B square plus C square minus A square upon two B C, ऐसा ही फंडा बनता है, ठीक है। तो जब मैं इसको थोड़ा सा सॉल्व करने जाता हूँ तो मेरे को बी की वैल्यू मिलती है पाँच का स्क्वायर, सी की वैल्यू मिलती है बच्चे लोग मेरे को तीन का स्क्वायर, ए की वैल्यू मिलती है मेरे को सात का स्क्वायर अपॉन दो गुणा सात, सॉरी दो गुणा पाँच गुणा तीन, ठीक है। कंफर्टेबल है, पता चल रहा है फंडा, मस्त फंडा है। मतलब अगर आपको मजा आ रहा हो तो I dare you कि इस वाले वीडियो को पॉज करो या क्वेश्चन को सॉल्व करके इसका आंसर निकाल के देखो, मतलब हवाइयाँ उड़ जाएँगी इस वाले क्वेश्चन पे, इतना मस्त क्वेश्चन है। सुनो जरा, मैं सॉल्व करके दे रहा हूँ आपको, मत उड़ाओ हवाइयाँ, सीखो। तो जैसे मैं इसको सॉल्व करूँगा तो हो जाएगा पच्चीस और ये हो जाएगा नौ, है ना। तो पच्चीस और नौ मेरे पास आ जाएगा, which is, हाँ थोड़ा बहुत कैलकुलेशन है, कर देता हूँ मैं, मत थको इतना। पच्चीस और नौ हो जाएगा मेरे पास, that is चौंतीस, चौंतीस माइनस हो जाएगा फोर्टी नाइन, उनचास, है ना, अपॉन में पाँच दूनी दस और तिया तीस आ जाएगा, ठीक है। तो इसको जब मैं माइनस करता हूँ तो यहाँ से मेरे को मिलता है पंद्रह, तो इसका मान आ रहा है ऋण में एक बटा दो, ठीक है। कॉस ए का जो मान आ रहा है वो आ रहा है ऋण में एक बटा दो, ठीक है। अब वैसे ही अगर आपको कॉस बी निकालना होगा तो कॉस बी आप कैसे निकालोगे, A square plus C square minus B square upon two A C. जैसे ये कॉस ए का फंडा बनाया ना, वैसे मैंने कॉस बी का फंडा बनाया, ठीक है। अब इसमें डेटा पुट करता हूँ, देखना जरा, जब मैं डेटा पुट करूँ तो कैसा दिखाई देता है मेरे को। ये लिखूँगा तो ए की वैल्यू आ जाएगी सेवन का स्क्वायर प्लस सी की वैल्यू आ जाएगी तीन का स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर अपॉन दो गुणा ए की वैल्यू है मेरे पास सात और सी की वैल्यू है मेरे पास तीन, ऐसा ये दिखाई देगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आपके लिए कैलकुलेट कर देता हूँ मैं। सात का स्क्वायर है उनचास, उनचास और यहाँ से मेरे को नौ मिलेगा, that is fifty eight. Fifty eight में से मैं पच्चीस को माइनस कर देता हूँ, आठ में से पाँच गया होगा तीन और दो में से पाँच में से दो गया होगा वो होगा तीन, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा सात दूनी तीन ग्यारह दूनी चौदह, तो मेरे पास ग्यारह बटे चौदह आ रहा है, ठीक है। आप जैसे भी कैलकुलेट करो आपका मन है, मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कैलकुलेट कर दिया समय की कमी की वजह से, ठीक है। अब वैसे ही मेरे को अगर कॉस सी निकालना होगा तो जैसे मैंने कॉस ए का फंडा बनाया, कॉस बी का फंडा बनाया, वैसे ही कॉस सी का फंडा बनाऊँगा। थोड़ा सा जगह नहीं दिख रही है, हल्का फुल्का एडजस्ट करके लिख रहा हूँ।
उसके लिए माइंड मत करना, सीखने की बस कोशिश करना, ठीक है? तो A square plus B square minus में सी स्क्वायर अपॉन ये हो जाएगा टू ए बी, ठीक है? तो ए की वैल्यू यहाँ से लूँगा, वो हो जाएगा सात का स्क्वायर, बी की वैल्यू लूँगा, वो हो जाएगा पाँच का स्क्वायर, सी की वैल्यू लूँगा, वो हो जाएगा तीन का स्क्वायर अपॉन में टू ए बी तो हो जाएगा दो गुणा सात गुणा पाँच, ऐसा ही बनेगा, ठीक है। इसको ऐसे सॉल्व करने जाऊँगा तो ये हो जाएगा सात और सात का स्क्वायर वर्सेस उनचास उनचास में नौ चला गया चालीस और पच्चीस मेरे पास ख्याल है बन रहा होगा पैंसठ, ठीक है, पैंसठ है इधर से और नीचे है मेरे पास पाँच, तो उसको काट भी देता हूँ, तेरह पंच पैंसठ आ जाएगा, है ना, तो ये आ जाएगा थर्टीन और चौदह, तेरह बटा चौदह आ रहा है मेरा, तुम जो भी सॉल्व करके निकालो, मेरा तेरह बटा चौदह आ रहा है, ठीक है, और यहाँ भी चौदह ही आएगा, मैंने चौवालीस लिख दिया, इसको भी ठीक कर देता हूँ, ग्यारह बटा चौदह आ रहा है ये, ठीक। तो अब देखो मेरे पास ना तीनों कोण की वैल्यू आ गई, कॉस ए की वैल्यू है मेरे पास ऋण में एक बटा दो, कॉस बी की वैल्यू है मेरे पास ग्यारह बटा चौदह और कॉस सी की वैल्यू है मेरे पास तेरह बटा चौदह। अब यहाँ से इतना तो निकालना आसान है, लेकिन यहाँ से ना ये जज लगाना कि कौन सा वाला कोण बड़ा होने वाला है, लिखा ना साफ साफ कि सबसे बड़े कोण का मान बता दो, इसके लिए आपको कंसेप्ट की जरूरत पड़ेगी, मतलब बिना कंसेप्ट के क्वेश्चन नहीं हिलेगा। अब आप थोड़ा सा अगर गौर करो कि मेरे पास ना cos A cos B cos C तीनों की वैल्यू दरअसल आ चुकी है, है ना, ऋण एक बटा दो, ग्यारह बटा चौदह, तेरह बटा चौदह। अब मुझे इस तीनों वैल्यू से ये डिसाइड करना है कि cos A cos B cos C में किसका मान बड़ा होने वाला है। कैसे पता चलेगा मुझे? मुझे तो याद भी नहीं है कि ग्यारह बटा चौदह, तेरह बटा चौदह होता क्या है आखिर, माइनस एक बटा दो भी मेरे को याद नहीं है, कैसे कर पाऊँगा मैं ये? इसके लिए आपको थोड़ा सा ना हल्का सा इंजीनियरिंग MATHS की तरफ लेके जा रहा हूँ, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप ये वाला कंसेप्ट समझ पाओगे। देखो आपको उसके लिए ना बच्चे लोग कॉस का ना ग्राफ याद होना चाहिए, अगर आपको कॉस का ग्राफ याद होगा तो इससे आप बहुत आराम से डील कर लोगे। मतलब कहने का ये, चलो ग्राफ याद भी नहीं है फिर भी ग्राफ से आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाती है, इसलिए मैं ग्राफ की हेल्प लेता हूँ दरअसल हमेशा। एक बार रिलैक्स होकर सीखो। देखो आपको इस वाले ग्राफ से, जैसे ये एक्स है तो ये कॉस एक्स है, ये कॉस एक्स का ग्राफ है, आपको इस वाले ग्राफ से दिखाई दे रहा होगा कि जो कॉस का जो अधिकतम मान है ना ये दरअसल प्लस वन और जो न्यूनतम मान है ना वो दरअसल होता है माइनस वन, है ना। मतलब आप देख पा रहे होगे कॉस का अधिकतम मान और न्यूनतम मान वन से लेकर ऋण एक के बीच में वेरी करता है। एग्री करते हैं आप? तो मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ बच्चे लोग, यहाँ पे लिख देता हूँ कि कॉस का जो अधिकतम मान है ना, अधिकतम मान वो ऋण एक से लेकर एक के बीच में वेरी करता है। सबसे न्यूनतम मान होगा ऋण एक और सबसे अधिकतम मान होगा एक, ठीक है। अब मुझे ये दिखाई दे रहा है कि जो मान है ना वो मेरे पास ऋण एक बटा दो है, ग्यारह बटे चौदह है और तेरह बटे चौदह। यहाँ पर सीखने की आपको ध्यान लगाना है थोड़ा सा। यहाँ बीच में कहीं पर जीरो होता होगा, मतलब जीरो के इस वाला जो पार्ट है, जीरो के ये वाला जो पार्ट है, ये आपको निगेटिव डेटा देगा ज़ीरो के इस तरफ़ वाला जो पार्ट है, ये आपको निगेटिव डेटा देगा, है ना? और ज़ीरो के जो इस तरफ़ वाला जो पार्ट है, ये आपको पॉजिटिव डेटा देगा। ये बात आप मानते हो? ठीक है? अब मैं ये बात अंदाज़ा लगा पा रहा हूँ, क्योंकि कॉस ए का मान जो है ऋण एक बटा दो आया है मतलब निगेटिव वाले साइड में है मतलब जो कॉस ए है वो इस वाले सेक्शन में कवर करता होगा, और जो कॉस बी और कॉस सी दोनों का मान धनात्मक आया है तो वो ज़ीरो से एक वाले सेक्शन में कवर करता होगा मतलब वो दोनों इस तरफ़ आते होंगे। मतलब मैं यही बात मान गया कि जो ए और ए का जो मान है वो क्योंकि निगेटिव है तो इस वाले सेक्शन पर है, और क्योंकि बी और सी का मान जो है पॉजिटिव है तो वो इस वाले सेक्शन पर है। इतना मैं मान चुका हूँ, है ना? अब थोड़ा सा मैं रफ कर रहा हूँ ताकि मेरे को जगह मिल जाए, और फिर लास्ट वाली लाइन से इस वाले क्वेश्चन को फिनिश कर देता हूँ आपके लिए, ठीक है? यहाँ पर बना कर देता हूँ मैं आपको, ठीक है? आप बहुत आराम से सीख जाओगे, ज़्यादा टफ नहीं है। देखो बस इत्मीनान से सिर्फ़ देखते रहो। देखो, मुझे ये पता चल गया कि ज़ीरो बीच में है, इस तरफ़ माइनस वन है और इस तरफ़ प्लस वन है। ये क्या है सर? ये कॉस की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में वेरी करती है। यहाँ पर ए आया और यहाँ पर बी और सी आए, ठीक है? अब आपको ये याद करना होगा कि कॉस ज़ीरो कहाँ पर होता है। अगर आपको याद आ जाए तो कॉस पाई बाई टू पर ज़ीरो होता है। देखो ये बना हुआ है pi by two, cos pi by two पर ज़ीरो होता है, एग्री करते हो? और थोड़ा सा इस तरफ़ बढ़ोगे तो कॉस ज़ीरो पर वो वन होता है। इतना तो याद होता है ना कि कॉस ज़ीरो वन है, cos pi by two zero है, और जब इस तरफ़ आगे बढ़ोगे तो ये आएगा पाई, है ना? तो मैं ये देख पा रहा हूं कि ये है ज़ीरो डिग्री, ये है नब्बे डिग्री और ये है दरअसल 180 डिग्री। तो मैंने ये देखा कि जब कोण का मान ज़ीरो से लेकर नब्बे डिग्री के बीच होगा तो उसकी जो वैल्यू आएगी वो धनात्मक आएगी। बी और सी में वैल्यू धनात्मक आ रही है, मतलब बी और सी में कोण का मान जो भी होगा वो ज़ीरो और नब्बे के बीच में होगा। स्वीकार करते हो इस वाली बात को? और बिल्कुल वैसे ही मैं अंदाजा लगा पा रहा हूं कि जब कोण की वैल्यू निगेटिव आएगी, मतलब जब वैल्यू जो है निगेटिव आएगी, मतलब ज़ीरो और वन, ज़ीरो और माइनस वन के बीच में होगी, तो उस स्थिति में कोण का जो मान है वो नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच में होना चाहिए। नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच की स्थिति में जब कोण की वैल्यू नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच में कोई होती है, उस स्थिति में जो मान है वो हमेशा ऋणात्मक आता है। जो मान है वो हमेशा ऋणात्मक आता है। ये वाली बात मानते हो आप? ठीक है, कंफर्टेबल है आप लोग? तो मेरे को कॉस ए का जो मान है वो ऋणात्मक मिला था, मतलब मैं अंदाजा लगा सकता हूं कि जो भी उसके कोण का मान होगा वो नब्बे से लेकर एक सौ अस्सी के बीच में होगा, और पक्का वो इससे तो बड़ा ही होगा। ज़ीरो से लेकर नब्बे के बीच में जो भी मान आता होगा, बी और सी का मान ज़ीरो से लेकर नब्बे के बीच में आ रहा है, तो यहाँ पर जो भी मान आता होगा इससे तो यहाँ पर बड़ा ही आता होगा। और यहाँ पर बड़े में कौन फंस रहा है? ए फंस रहा है, एग्री? और वो जो ए है उसका मान पक्का नब्बे से लेकर एक सौ अस्सी के बीच में कुछ भी होगा, मुझे याद नहीं है, होगा कुछ भी। तो मैं जब ऑप्शन देखता हूं तो अंदाजा लगा लेता हूं, मैं करेक्ट आंसर नहीं पता, लेकिन मैं ऑप्शन देखकर हिट एंड ट्रायल लगा सकता हूं कि भाई जो भी आंसर आएगा वो नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच में आएगा। नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच जब मैं गौर करता हूं तो एक सौ बीस डिग्री मिलती है, आंसर मेरा डी फट से सॉल्व हो जाता है।
हल्का सा अगर कंसेप्ट अपने को पता हो ना तो इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है, ऑप्शन देखकर अपन टिक कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा ना मैंने ना लेवल बढ़ाने की कोशिश की है, मतलब मान लो अगर हल्का सा भी कष्ट हुआ हो, आप मेरे से चैट सेक्शन में बिल्कुल मेरे से पूछिएगा। हमेशा मैं कमेंट्स पर जो है आपके जो भी कमेंट्स आते हैं उस पर ध्यान देता हूँ और चीज़ों को इम्प्रूव करने की कोशिश करता हूँ। तो जो भी आपके डाउट वगैरह हो इस वाले क्वेश्चन को लेकर आ सकते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। ना आए तो बढ़िया, आ गए तो भी बढ़िया। मेरे से आप बिल्कुल चैट सेक्शन में डाउट पूछिएगा, मैं आपके डाउट का एज सुन एज पॉसिबल जवाब देने की कोशिश करूँगा। मुलाकात होगी आप बच्चों से नेक्स्ट वाले वीडियो में, जिसमें मैं आप बच्चों के लिए इसी तरीके से नेक्स्ट वाले एग्ज़ाम का कोई ना कोई भाग लेकर हाजिर हो जाऊंगा। अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि आपको किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट की तैयारी पहले कर लेनी है या किसी स्पेसिफिक सेक्शन के लिए आपको मुझसे हेल्प चाहिए, आप बिल्कुल चैट सेक्शन में मुझे लिख कर बताइए। मुझे वो टॉपिक्स देखकर अंदाज़ा मिलता है कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, ताकि मैं वो वाला कंटेंट आपके पास पहले लेकर हाजिर हो जाऊँ। मुलाकात होगी आप बच्चों से नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।